परिवहन विभाग ने कहम दस्तावेज को अनिवारे कर दिया है जोसे एक बात तो साफ है कि अब बिना अधार कार्ड के ना तो लर्निंग लाइसेंस बनेगा और ना ही वहनों का स्थालांतरन होगा इसको लेकर परिवहन विभाग ने निर्देश जारी कर दिया है इसको लेकर रज्य परिवहन आयुक्त ने सभी संयुक्त आयुक्त सहसचिफ छेत्रिय वहन प्राधिकार सभी जुला परिवहन पराधिकारी और मोटर यान निरिक्षक को आधार की अनिवारता को पत्र लिखा जुसमें साफ किया गया है कि केंद्रिय सडक परिवान इवंग राजपार मंत्राले की तरफ से तीन मार्च को जारी अधिसूश्रा में संपर्क रहित सेमाओं का लाब उठाने के इच्छों किसी भी व्यक्ति के लिए आधार प्रमाणी करन करना आवश्यक किया गया है अंतत से वहन की श्रेनी को छोड़ना, मोटर वहन के अस्थाई पंजीकरन के लिए आवेदन, वहन पंजीकरन के लिए आवेदन, पंजीकरन प्रमान पत्र के लिए अनोसी आवेदन, मोटर वहन के स्वामित्व हस्तानांतरन के लिए आवेदन, और सूच्रा च्वालक से मोटर वाहन के पंजीकरन के लिए आवेदन किराया खरीत करार की अनुसाशन आदी को शामिल खिया गया है। अब बादी के लिए गारी का इंतजाम ट्रक का संचालन करने वाली कमपनी को ही करना होगा। विभाग की तरफ से दी जाने वाली सुवधा के लिए आवेदन को से कोई चार्ज भी नहीं लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि ड्राइविंग लाइसे साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धनिवाद।